सुप्रभात बहनों, कक्षा द्वादश, वृक्षेषु चैतन्यम विद्यते, वृक्षों में भी चेतना पाई जाती है, इसको हम पढ़ रहे थे। आज इसमें चौथा श्लोक है। पुण्याः पुण्यस्था गंधैर्धूपैश्च विविधैरपि अरोगाः पुष्पिताः सन्ति तस्माज्जिघ्रन्ति पादपाः। कह रहे हैं, शब्द अर्थ हो जाएगा। पुण्याः पुण्य का अर्थ है पुण्य और अपुण्यों से, विविध का अर्थ है अनेक के द्वारा, अरोगाः का अर्थ है निरोग या स्वस्थ, जिघ्रंति का अर्थ सूंघते हैं। अन्वय हो जाएगा। पुण्य है अपुण्य है तथा च विविध है अपि गंध है धूप च पुष्पिता अरोगाः सन्ति तस्मात् पादपाः जिघ्रन्ति। अर्थ हो जाएगा। पुण्य अपुण्य है तथा च विविध है अपि गंध है धूप है च पुष्पिता अरोगाः सन्ति। कह रहे हैं वृक्ष पुण्य और अपुण्यों तथा अनेक प्रकार की गंधों और धूप इत्यादि से अरोगाः सन्ति, निरोग और पुष्पित होते हैं। तस्मात् पादपा जिघ्रन्ति, इस प्रकार इससे सिद्ध होता है कि पुष्प जो है, वृक्ष जो है, वह जो है उनमें सूंघने की जो है शक्ति होती है। फिर देख लेंगे एक बार। पुण्य है अपुण्य है तथा च विविध है अपि गंध है धूप है च पुष्पिता अरोगाः सन्ति। कह रहे हैं वृक्ष पुण्यों और अपुण्यों तथा अनेक प्रकार की गंधों और धूप इत्यादि से निरोग और पुष्पित होते हैं। इस प्रकार जो है इससे सिद्ध होता है, तस्मात् पादपा जिघ्रन्ति, इससे सिद्ध होता है कि वृक्षों में सूंघने की शक्ति होती है। अगला है, पादेः सलिलपानाश्च व्याधीनां च अपि दर्शनात् व्याधि प्रतिक्रियत्वाच्च विद्यते रसनम द्रुमे। पादेह कहते हैं पैरों द्वारा या जड़ों के द्वारा। सलिल पानात् का अर्थ है जल पीने से, व्याधि नाम का अर्थ है रोगों के, दर्शनात् का अर्थ है दिखाई पड़ने से, व्याधि प्रतिक्रियत्वात् का अर्थ है रोगों की प्रतिक्रिया होने से, रसनम का अर्थ है स्वाद लेने की शक्ति से, द्रुमे का अर्थ है वृक्षों में। अन्वय हो जाएगा। पादेः सलिलपानात् व्याधीनां च अपि दर्शनात् व्यधि प्रतिक्रियात्वात् च द्रुमे रसनम विद्यते। अर्थ हो जाएगा पादः सलिलपानात् व्याधीनां च अपि दर्शनात्। कह रहे हैं अपनी जड़ों के द्वारा जल पीने के कारण और रोगों के दिखाई पड़ने के कारण तथा रोगों के उपचार के कारण वृक्ष में जो है स्वाद लेने की जो है शक्ति होती है। अर्थात कहने का आशय यह है कि वृक्षों में जो है और रसेंद्रिय अर्थात जीव की जो शक्ति है वह भी पाई जाती है। फिर देख लेंगे, पादः सलिलपानात् व्याधीनां च अपि दर्शनात् व्याधि प्रतिकृत्वात् च द्रुमे रसनं विद्यते। अपनी जड़ों द्वारा जल पीने के कारण और रोगों के दिखाई पड़ने के कारण तथा रोगों के उपचार के कारण वृक्ष में स्वाद लेने की शक्ति होती है। कहने का आशय है कि रसेंद्रिय के अभाव में जल पीना और रोगों की नाशकारी औषधियों को पीना संभव नहीं है। अगला है, वक्त्रेणोत्पलनालेन यथोर्ध्व जलम अददेत तथा पवन संयुक्त पादे पिबति पादपः। वक्त्रेण का अर्थ है मुख द्वारा, उत्पलानेन का अर्थ है कमल के पुष्प की नाल से, ऊर्ध्वम का अर्थ है ऊपर की ओर, आददेत का अर्थ है ग्रहण करता है, पवन संयुक्त है का अर्थ है वायु से युक्त। अन्वय हो जाएगा, वक्त्रेण उत्पलनालेन यथा जलम ऊर्ध्वम आददेत तथा पवन संयुक्त है पादप है पादः पिबति। कह रहे हैं अन्वय अर्थ हो जाएगा, वक्त्रेण उत्पलनालेन यथा जलम ऊर्ध्वम आददेत तथा पवन संयुक्त पादप है पादः पिबति। कह रहे हैं जिस प्रकार कमल अपने गंडल से, अपने डंग डंठल के द्वारा जल को ऊपर की ओर ग्रहण करता है, खींचता है, वक्त्रेण उत्पलनालेन यथा जलम ऊर्ध्वम आददेत तथा पवनी संयुक्त है पादप पादः पिबति। कह रहे हैं उसी प्रकार वृक्ष भी वायु सहित होकर अपनी जड़ों से पानी पीते हैं। क्या कहा? वक्त्रेण उत्पन्नालीन यथा जलम ऊर्ध्वम आदते तथा पवन संयुक्त है पादप है पादः पिबति। कह रहे हैं जिस प्रकार कमल जो है अपने डंठल के द्वारा, अपने कमलनाल के द्वारा जल को ऊपर की ओर ग्रहण करता है अर्थात खींचता है, ठीक उसी प्रकार वृक्ष भी वायु सहित होकर वायु के साथ जो है जल को जो है अपनी जड़ों के द्वारा जो है ग्रहण करते हैं अर्थात पीते हैं।